मैं मोहित इंडिया बाइनोकुलर शॉप से। आज हम बात करेंगे कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट एसेसरीज़ हैं स्पॉटिंग स्कोप की, टेलीस्कोप्स की और बाइनोकुलर्स की। तो उसके ऊपर एक ब्रीफली बात करते हैं। हालांकि हम टाइम टाइम पे नई एसेसरीज़ लाते रहते हैं, उस पर वीडियो बनाते रहते हैं, तो कुछ नई एसेसरीज़ थी तो मैंने सोचा आपको एक बता दूं। छोटा सा वीडियो, लेकिन आ, अगर आपके काम की एसेसरीज़ हैं तो आप ज़रूर हमसे पूछिएगा। पहला है ये Red dot finder. ये वाला Red dot finder है। Common C R two zero three two lithium battery यहाँ पे लगती है और इसमें ये अलाइनमेंट के स्क्रूज़ हैं, ये वाले और ये वाले। तो ये जो है इसकी प्लेट, ये बेस ये है, इतना बड़ा है। तो बहुत से टेलीस्कोप, स्काई वॉचर, मीड या दूसरे जो मॉडल्स हैं उसमें आज भी स्क्रूज़ लगते हैं ऊपर से। तो अगर आपको चाहिए हो ये Red dot finder तो ये ले सकते हैं। हमारी वेबसाइट पे भी एक आध दिन में ये लग जाएगा। दूसरा है ये बाइनोकुलर का एल शेप adapter है। अगर आपके पास पोरो प्रिज्म बाइनोकुलर्स हैं तो ये मेटल में बहुत अच्छी क्वालिटी का adapter है, ये आपको हमारे पास से मिल जाएगा। इसकी प्राइस भी अपडेट हो जाएगी India binocular shop dot com में। तीसरी आइटम जो है ये डायगनल है 90 डिग्री का। अगर आपका डायगनल मिसप्लेस हो गया है या ख़राब हो गया और आप लेना चाहते हैं, अगर आपके पास रिफ्रैक्टर, मक्सुटॉप या श्मिट कासेग्रेन टेलीस्कोप्स हैं किसी भी ब्रांड के, तो ये 1.25 इंच का आई पीस एक्सेप्ट करता है, आप ले सकते हैं। इसके अलावा erect image eyepiece, reflector telescopes जितने भी होते हैं, चाहे सेलेस्ट्रॉन, स्काई वॉचर, मीड और आयन किसी के भी हों, डॉब्सोनियन हो, इक्वेटोरियल माउंट पे हो, कंप्यूटराइज माउंट पे हो, नेक्स्ट स्टार सीरीज़ के हो, कुछ भी हो, तो उसमें अगर आपको इरेक्ट इमेज आई पीस चाहिए हो सेलेस्ट्रॉन का, जो अच्छा कैलनर क्वालिटी में है, वन पॉइंट टू फाइव इंच में जो इरेक्ट इमेज दे, अगर आपका मिसप्लेस्ड है, खो गया है, डैमेज है या नया चाहिए आपको, तो हमसे आप ले सकते हैं, या अगर आपके पास है ही नहीं तो आप हमसे ले सकते हैं। इसके अलावा दो galaxy eyepieces हैं, जैसा आप देख रहे हैं प्लॉसल क्वालिटी के हैवी आई पीस हैं, फुली मल्टी कोटेड हैं और फोर एलिमेंट ग्लास में है। एक 40 एम एम में है इस तरीके से और एक 32 एम एम में है। ये 40 का है और ये 32 का है। ये आप हमसे ले सकते हैं। इसमें आपको सेलेस्ट्रॉन का ओमनी प्लॉसल भी मिल जाएगा, लेकिन अगर थोड़ा सा चीपर चाहिए तो फिर ये चीपर है एंजल आइस के, ये आप हमसे ले सकते हैं। हमारी साइट पे एक आध दिन में लग जाएंगे इंडिया बाइनोकुलर शॉप पे। सिक्स एम एम आई पीस बहुत से लोग लेना चाहते हैं बार्लोस के साथ। बार्लो दोनों हैं हमारे पास, टू एक्स बार्लो और three X Barlow. Omni Plossl eyepieces के साथ अगर आपको बार्लो चाहिए हो तो two X Barlow, three X Barlow, Omni का टू एक्स बार्लो भी है और दूसरा थ्री एक्स बार्लो भी है, टू एलिमेंट ग्लास में। और सेलेस्ट्रॉन के सी आई ई एल वाले जो आते हैं एक्सेल सीरीज़ वाले, वो भी आपको मिल जाएँगे। और ये सिक्स एम एम में जो आई पीस है वाइट रिलीफ है आई रिलीफ है, आप देख रहे हैं जैसे सिक्सटी एट डिग्री का है ये आई पीस सिक्स एम एम में। अगर आपको चाहिए हो तो आप ले सकते हैं। आ, हम इसको अभी लाइव कर देंगे अपनी website India binocular shop dot com पे प्राइसिंग के साथ। इसके अलावा अगर आपके पास स्पॉटिंग स्कोप है और उसमें थ्रेडिंग नहीं है और आप digiscoping करना चाहते हैं, आपके पास स्टीयरिंग है या लेना हो कैनन का या निकॉन का, ये बड़ा वाला कैनन का है और छोटा निकॉन का है तो आप ले सकते हैं हमसे सेट में। इस तरीके से इसका जो मेज़रमेंट है वो मैं आपको बता दूँगा। हमारी वेबसाइट पे लगा हुआ मिल जाएगा। आपके स्पॉटिंग स्कोप पे ये लग जाएगा और उसके ऊपर फिर ये फिट हो जाएगा और एसएलआर कैमरा आप इस पर माउंट कर सकते हैं t-ring पे। इसके अलावा normal prime focus photography SLR कैमरे से करनी हो किसी भी रिफ्लेक्टर telescope पे तो आपको ये t-ring और adaptor चाहिए होता है, वो दोनों मिल जाएँगे। ये t-ring निकॉन और कैनन के है मेरे हाथ में इस तरह से। तो अगर आपको प्राइम फोकस फोटोग्राफी करनी हो तो हमारी शॉप से मिल जाएँगे। ये इंपॉर्टेंट है, अच्छी क्वालिटी के, सेम क्वालिटी जो सेलेस्ट्रॉन देता है और थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, लेकिन ये अच्छे हैं और सेम क्वालिटी के हैं। इसके अलावा दो बहुत इंपॉर्टेंट एसेसरीज़ हैं। चेशायर collimator है, अगर आपको चाहिए हो, सेम चीज़ सेलेस्ट्रॉन में भी आती है, काफ़ी एक्सपेंसिव है। तो हमारे जो मिरर बेस्ड Telescopes हैं उसमें कॉलिमेशन का इश्यूज़ आता है कभी कभी कभी, और उसमें बहुत से वीडियो हैं कि कैसे कॉलीमेट करना है। अगर आपके पास सिंपल टूल्स हैं कॉलीमेशन के, चाहे वो चेशायर collimator हो जो इस तरह का है, या आपके पास लेज़र डॉट वाला हो जो इस तरीके से है टू इंच adaptor के साथ, अगर आपके पास डॉब्सोनियन है या इक्वेटोरियल रिफ्लेक्टर है या एस्ट्रो मास्टर है या पावर सीकर है या स्काई वॉचर का है, मीड का है, किसी का भी है, तो इस तरीके से ये दो टाइप के collimator है, एक लेज़र और एक चेशायर, हमसे आप ले सकते हैं। बहुत से Telescopes ओनर जो हैं बैग चाहते हैं अपने telescope के साथ, मूव आउट होना चाहते हैं अर्बन सिटी से, हिल्स में, डेजर्ट्स में, विलेज में, गांव में, फार्म हाउसेस में, जहां बेटर एस्ट्रोनॉमी हो सके, उसके लिए उनको बैग चाहिए होते हैं। तो हमारे पास बड़े और छोटे साइज़ में ये करीब forty three forty four inch का लेंथ वाला बैग है, अच्छा पैडिंग वाला है। इस तरीके से आप इसमें देख सकते हैं कि ये पार्टीशन है और ये वेलक्रोव्स हैं इसके अंदर। इस तरीके से इसमें ट्यूब आपकी जो आ जाती है बड़े आराम से। इसमें पॉकेट्स भी हैं, एक पॉकेट यहाँ पे है और दूसरी पॉकेट इसमें बॉटम में दी हुई है। इस तरीके से है, काफ़ी एक्सपैंड हो जाता है। इसमें एक तरफ ट्यूब और एक तरफ आपका ट्राइपॉड आ जाता है और माउंट भी आ जाता है। तो डुअल जिप्ड बैग है, अच्छा पैडिंग में है, काफ़ी बड़ा है। इस तरीके से करीब आप देखिए करीब 15-16 इंच की डेप्थ है इसकी और इसकी जो लेंथ है वो करीब 43 के आसपास है, अंदर 42 इंच में है और नीचे जो बेस है वो करीब 11-12 इंच का है। तो ये बड़ा बैग है, इसी में छोटा बैग भी आपको मिल जाएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एसेसरीज़ हैं, अगर आपको चाहिए हो तो मैंने सो, सोचा एक छोटा सा वीडियो बना दूँ आपको। आ, तो उम्मीद है आपको फ्रूटफुल लगा होगा, अगर अच्छा लगा है तो उसे लाइक कीजिए और हमारे साथ जुड़े रहिए। Thank you.